अरे आप जानते हैं मैं मजाक नहीं करता हूँ। मैंने कहा आपने देखा है? अब मेरे हाथ पैर एकदम अजीब कांपने लगे, कुछ अजीब सी स्थिति हो गई, सहजा यकीन नहीं लग रहा था कि क्या ये सही मतलब ये खबर है। तो फिर कहा नहीं बिल्कुल। मैंने कहा ऐसा है कंफर्म करिए, आप रोल नंबर बोलिए ज़रा। हाँ, ये क्या पता SARVESH PANDEY नाम से कोई और हो। ये जो परीक्षा होती है तीन स्टेप्स हैं इसके, प्री होता है, मेंस होता है, देन इंटरव्यू होता है। जो प्री का प्रिप की एग्जाम होती है वो आ, उसमें मेरिट तो बनते हैं लेकिन वो क्वालिफाइंग होते हैं। उसमें जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स होते हैं वो मेंस लिखते हैं, यानी प्री का नंबर ऐड नहीं होता है। और
तो उसके बाद पार्टी मांगने वालों का भी दौर शुरू हुआ होगा। <laughs>
<laughs> हाँ, मित्रों की ये भी रहा है।
तो पार्टी वार्टी हो गई?
हाँ, अभी चल ही रहा है, कुछ चल रहा है।
अभी चल ही रहा।
हमारे मित्र लोग यहाँ पर आए थे।
नमस्कार, GORAKHPUR LIVE देख रहे हैं आप और मेरा नाम है वलीउल्लाह। हमारी पहल हमेशा से रही है कि आपको गोरखपुर के उन शख्सियतों से मिलाते रहें जिनसे आप प्रेरणा ले सकें, जिन्होंने गोरखपुर का नाम जो है रोशन किया है, गोरखपुर को उपलब्धि दी है, गोरखपुर में गोरखपुर को एक पहचान दी है। हमारे साथ सर्वेश जी हैं। सर्वेश जी, स्वागत है आपका GORAKHPUR LIVE में। आपको इनका परिचय बताएँ तो इस वर्ष आने वाले पीसीएसजे के एग्ज़ाम में इन्होंने गोरखपुर का नाम रोशन किया है, क्वालिफाई किया है। आइए इनसे जानते हैं कि इन्होंने ये पूरा सफ़र कैसे तय किया। आपको बता दें कि गोरखपुर विश्वविद्यालय के ये छात्र रहे हैं, वहाँ से इन्होंने विधि से स्नातक किया है और पर स्नातक यानी कि एलएलबी और एलएलएम दोनों वहीं से किया हुआ है आपने। स्वागत है सबसे पहले आपका।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको और GORAKHPUR LIVE के दर्शकों को मेरा प्रणाम।
आप ग्रामीण पृष्ठभूमि से आते हैं। हम जब आपके घर आ रहे थे तो पूरा मतलब जो गांव का एक परिदृश्य होता है और उस पगडंडियों से होते हुए हमें आना पड़ा। तो जाहिर सी बात है आप ग्रामीण परिवेश में, आपने जैसा बताया भी कि आपने यहीं रहकर पूरी तैयारी भी की थी। आपके अभी हम कमरे में भी गए थे, उसका भी दृश्य हम दिखा रहे हैं लोगों को। ग्रामीण परिवेश से आने वाला लड़का और जज बनकर आज हमारे सामने बैठा हुआ है। सफ़र कैसे शुरू हुआ और कहाँ तक पहुँचा, हम लोग इस तरह से बातचीत शुरू करेंगे, फिर आगे इसको बढ़ाएं।
अ, जी, अ, मेरी जो बेसिक स्कूलिंग की अपनी जो पढ़ाई हमारी हुई है वो भी अ, मैंने अपनी प्राथमिक जो शिक्षा होती है वो भी मैंने अपने गांव की जो प्राथमिक विद्यालय है, प्राइमरी स्कूल, मैं सरकारी प्राइमरी स्कूल में वहीं से मैंने ये पढ़ाई की है कक्षा पाँच तक की।
सरकारी
फिर उसके बाद मैं छः से लेकर के और बाकी जो पढ़ाई हमारी हुई हाई स्कूल तक का, वो यहीं के एक आदर्श जनता इंटर कॉलेज है, मैंने वहाँ किया। फिर मैंने अपनी इंटर की पढ़ाई जो है वो राजकीय जुबली इंटर कॉलेज गोरखपुर से, और बाकी मैंने ग्रेजुएशन से लेकर के बीए और बाकी सारी अपनी पढ़ाई एलएलएम तक की अपने गोरखपुर विश्वविद्यालय से मैंने की है। और यही मेरा शैक्षणिक सफ़र रहा। फिर उसके बाद मैंने यूजीसी नेट क्वालिफाई किया, यूजीसी जेआरएफ क्वालिफाई किया, और फिर उसके बाद मैंने लखनऊ विश्वविद्यालय में रिसर्च के लिए अभी मेरी भी रिसर्च इनरोल्ड हुआ हूँ, और इस दौरान मेरी यहाँ पर इसमें परिणाम आ गए इसमें। और
तो कहा जाता है कि प्राइमरी स्कूल में तो कोई अपने बच्चों को पढ़ाना नहीं चाहता है, उनको लगता है प्राइमरी स्कूल में तो पढ़ के कोई कुछ बनेगा नहीं, और आप जो है आप देश के प्रतिष्ठित परीक्षाओं में से एक पीसीएस जिसको कहा जाता है उसको क्वालिफाई करके बैठे हुए हैं। क्या कहेंगे उन लोगों को जो कहते हैं कि प्राइमरी में पढ़बा तो का बनबा?
<laughs> ये हाँ, ये एक धारणा है लोगों की आ, लेकिन आ, आप देखिए तो अब प्राथमिक स्कूलों में बड़े बहुत सुधार हो रहे हैं, सरकार का भी विशेष जोर है, अब उसमें एक अच्छी शिक्षा मिल रही है। और मेरा मानना ये है कि प्राथमिक स्कूल से पढ़ाई कर करें या फिर आप ग्रामीण परिवेश से रहें, यदि आप एक निश्चित धैर्य के साथ अगर आप तैयारी कर रहे हैं और यदि आपने एक समर्पण भाव के साथ तैयारी की है तो आप सफल हो जाएँगे। ये मायने नहीं रखता है कि आप ग्रामीण परिवेश से हैं, बिलोंग करते हैं या फिर आप आपने प्राइमरी स्कूल से पढ़ाई की है। मेरा ये मानना है। जी।
जब आपने ग्रेजुएशन के बाद मतलब बीए किया होगा तो उस समय पता नहीं आप विधि का आपके मन में ख्याल था कि ग्रेजुएशन करते समय ही ख्याल आ गया था विधि में ही जाना है, या फिर ग्रेजुएशन के बाद ख्याल आया?
जी, ग्रेजुएशन करते ही ये ख्याल आ गया था, चूँकि मेरी एक एक पृष्ठभूमि, मेरे पिताजी भी एडवोकेट हैं, तो एक मेरे मन में ये था कि पिताजी हमारे एडवोकेट हैं और वो प्रैक्टिस गोरखपुर आरटीओ में बैठते थे, तो ये था मेरे मन में कि पिताजी एडवोकेट हैं तो मैं क्यों ना जज बनूं।
अच्छा।
<laughs> ये
तो लॉ में एडमिशन लेने से पहले ही जज बनने का सपना?
एक एक हाँ, एक ये मन में था कि मैं पिताजी भी अक्सर
मेरा अगला सवाल यही होने वाला था कि जज बनने के लिए लॉ की पढ़ाई शुरू की थी या वकील बनने के लिए?
नहीं नहीं, वकालत करने की मतलब ऐसा नहीं है वह है कि मतलब वकालत करने के लिए मेरे मन में कोई इच्छा नहीं शुरू से नहीं रही है। मैं वकालत के पेशे का बेहद सम्मान करता हूँ, वो भी एक बहुत प्रतिष्ठित पेशा है, लेकिन मेरे मन में ये कभी नहीं, नहीं था। मेरा मन ये था कि मैं न्यायिक सेवा में एक जज के रूप में मैं प्रतिष्ठित हो जाऊँ और उस पद पर प्राप्त हूँ।
तो ये पहला अटेम्प्ट था आपका या इससे पहले भी आपने, अब चूंकि 2018 के बाद से तो एग्जाम हुए नहीं थे तो मुझे लगता है ये पहला अटेम्प्ट होगा आपका।
जी, वर्ष 2018 में जो फॉर्म आया था, इसकी वैकेंसी आई थी, तो मैंने भरा था, लेकिन वैकेंसी के एक दो दिन पहले ही मुझे चोट लग गया था, मेरी उंगली फ्रैक्चर हो गई थी, तो मैं उस वैकेंसी में मतलब उस परीक्षा में मैं अपीयर नहीं हो पाया था।
अपीयर नहीं पर ओके ओके
तो इसके बाद ये इंतज़ार इसका था मुझे और ये मेरा प्रथम प्रयास था और इसी प्रथम प्रयास में ही मैंने अपनी सफलता अर्जित की है।
आपने सफलता हासिल कर ली।
जी।
किस ईयर में आपने लॉ किया था और एलएलएम का?
जी, लॉ मेरा 2017 में, रिजल्ट 2018 में आया था, 2000 बैच 2017 का था, और फिर उसके बाद मैंने 2020 में एलएलएम किया था गोरखपुर यूनिवर्सिटी से।
गोरखपुर विश्वविद्यालय विधि के छात्रों के लिए बड़ा मतलब बहुत फेमस रहा है, यहाँ से बड़ी बड़ी हस्तियाँ निकली हैं। क्या क्या अनुभव रहा है आपका गोरखपुर विश्वविद्यालय के विधि की पढ़ाई? आपने एलएलबी भी वहीं से किया, एलएलएम भी वहीं से किया हुआ है। कितना आप आज जो आज जिस पद पर पहुँचे हैं, कितना योगदान उस डिपार्टमेंट का रहा है, उस एलएलबी एनवायरनमेंट का रहा है?
जी, लॉ की जो हमारी बेसिक समझ है वो गोरखपुर विश्वविद्यालय के हमारे गुरुजनों ने दी है। निसंदेह गोरखपुर विश्वविद्यालय, आप जानते होंगे कि गोरखपुर विश्वविद्यालय को एक जजेस फैक्ट्री कहा जाता था और है भी, अभी भी बहुत अच्छे मात्रा में सिलेक्शन होते हैं वहाँ पर।
हाँ।
और मेरी पूरी जो लॉ की बेसिक समझ है, जो कुछ भी मुझे आज भी जो वो सर लोगों के पढ़ाए हुए लेक्चर्स मुझे अभी भी याद आते हैं। तो जब कभी भी मैं बेयर एक्ट उठाता हूँ, किताबें उठाता हूँ, तो मुझे बिल्कुल याद आता है वो पूरे क्लास का वो परिदृश्य कि वो किस तरीके से पढ़ा रहे हैं, किस तरीके से समझा रहे हैं। तो मैं ये कहूँगा कि ये जो मेरी बेसिक समझ है लॉ के प्रति, वो उन्हीं लोगों के द्वारा मेरे में विकसित किया गया है।
अच्छा, ग्रामीण क्षेत्र में आप रहते हैं, प्योर ग्रामीण है, मैं अभी आसपास देख रहा था, तो कई बार ये कहा जाता है कि पढ़ाई करनी है तो शहर इलाहाबाद चले जाओ, दिल्ली चले जाओ, वहाँ रह के पढ़ाई करो। आप ज़ाहिर सी बात है जब यहाँ रहकर पढ़ाई करते होंगे तो कई दिक्कतें, जैसे बिजली, आप तो अब तो सही हो गई है, कुछ दिनों पहले तक बिजली प्रॉपर नहीं रहती होगी या उस तरह की सुविधाएँ, इंटरनेट वगैरह नहीं रहता होगा, तो कितनी मुश्किलें रही है गाँव में रहकर तैयारी करना, ये कितना चैलेंजिंग रहा आपके लिए? और जो लोग तैयारी करना चाहते हैं, जिनके पास जो ये अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि बड़े शहरों में जाकर रहें, उनको कैसे इस बात से सीख मिलेगी कि कैसे ग्रामीण क्षेत्र में रहते हुए भी पढ़ाई की जा सकती है?
देखिए वली जी, एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज के समय में अब तकनीकी का युग आ चुका है। अब आप एक देखिए, एक ग्लोबल विलेज का कॉन्सेप्ट हो चुका है। अब शहर और गाँव में विशेष अंतर नहीं रह गया है। यदि आपके पास इंटरनेट है, आपके पास सारे संसाधन उपलब्ध हैं, बिजली अच्छी मिल रहे हैं, तो आप गाँव में रह करके भी पढ़ाई कर चुके हैं। मैं घर पे था, यहीं पर पढ़ाई करता था, मैंने किसी कोचिंग सेंटर का कोई सहारा नहीं लिया। लेकिन हाँ, जो कुछ भी मुझे अपने डाउट्स होते थे वो मेरे गूगल से कर लेता था, यूट्यूब पे लेक्चर मिल जाते थे मुझे, किताबें थी, इनसे मैं पढ़ाई कर। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि अगर आप किसी भी परिदृश्य से हो, अब ये मायने नहीं रखता है कि आप गाँव से हैं या फिर शहर से हैं, आप अगर पढ़ाई में समर्पित हैं, किसी भी कोने में रह करके यदि आप लगन से परिश्रम के साथ लगे हुए हैं, परिश्रम का कोई विकल्प नहीं होता है, तो अगर आप इस तरीके से तैयारी कर सकते हैं तो गाँव और शहर कोई बाधा नहीं बनने वाली है।
किसी भी कोने में रहकर पढ़ाई करना। अच्छा, आपने अभी कहा कि आपने कोई कोचिंग सेंटर ज्वाइन नहीं किया।
जी।
बड़ा प्रचलन है या बड़ा माना जाता है कि अगर सफल होना है तो कोचिंग ज़रूरी है या कहिए कि किसी की गाइडेंस ज़रूरी है, लेकिन कई लोग ये अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो डीमोटिवेट हो जाते हैं कि यार हमारे पास इतना पैसा नहीं है या हम किसी दूसरे शहर नहीं जा सकते हैं। लेकिन आप उनके लिए नज़ीर हैं कि आपने बिना किसी उस कोचिंग सेंटर ज्वाइन किए या उस तरह से किए, कैसे वो चीज़ अचीव की जा सकती है बिना कोचिंग के, और कोचिंग और नॉन कोचिंग में क्या फ़र्क आप देखते हैं? मतलब क्या बेनिफिट होता होगा जो कोचिंग करते होंगे, उसको हम कैसे पूरा कर सकते हैं बिना कोचिंग के भी?
पहली बात तो आपने कहा कि do demotivate होने की, तो मैं ये कहूँगा कि डीमोटिवेट होने की तो आवश्यकता नहीं है। यदि आप कोचिंग कर रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, तो निराश होने की तो कोई आवश्यकता नहीं है। आप अपने आत्मशक्ति पर विश्वास रखिए, आप सफलता अर्जित करने वाले हैं अगर आप अपने आत्मशक्ति पर विश्वास रखते हैं। दूसरी बात यह है कि कोचिंग सेंटर की, मैं ऐसा नहीं कहता हूँ कि उनका रोल नहीं होता है। कोचिंग सेंटर्स हमें बता देते हैं कि क्या तैयारी करनी और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ कोचिंग सेंटर्स हमें ये भी बता देते हैं कि आपको क्या नहीं पढ़ना है, ये चीज़ें। कोचिंग सेंटर की अपनी एक उपयोगिता है, लेकिन यदि आप एक स्ट्रैटेजी बना करके, जैसे कोई होता है ना कि अब आप सुने होंगे कि लोग पहले युद्ध क्षेत्र में जाते थे तो युद्ध की नीतियाँ बनाते थे, इसी तरह से ये भी एक तरह से युद्ध है, तैयारी भी। अगर आप इस युद्ध में भी एक रणनीति बना करके चल रहे हैं, एक नीति बना लिया है, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कोचिंग सेंटर का सहारा लें। आप कर सकते हैं, आप सिलेबस अपने सामने रखिए, आप पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों को सामने रखिए और आप निरंतर अभ्यास करिए। करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान और असरी आवत जात से सिल पर पड़त निशान। अगर आप अभ्यास करेंगे और एक रणनीति बना करके करेंगे तो निसंदेह आप सफल होंगे।
यानी यानी कह सकते हैं कि कोचिंग उपयोगी तो है लेकिन अनिवार्य नहीं है।
हाँ, ये मैं ज़रूर कहूँगा कि उपयोगी है, अनिवार्य नहीं है। बिना कोचिंग का भी किया जा सकता है तैयारी, बिल्कुल।
अच्छा, आप जो है जब आप ये तैयारी कर रहे होंगे तो कई बार मन में आता भी होगा कि यार वैकेंसी नहीं आ रही, मतलब इन दिनों की मैं बात कर रहा हूँ, तो कभी ये नहीं हुआ कि यार छोड़ो अब कुछ और करते हैं? क्योंकि कई लोगों के साथ ये समस्या है कि कंसिस्टेंसी नहीं हो पाती है। आप जानते होंगे जब तैयारी करता है व्यक्ति तो कुछ दिनों बाद उसको लगता है यार ये नहीं हो पा रहा है, कुछ और करते हैं। तो उन लोगों को कैसे बताएँगे कि कैसे वो इस पर कॉन्स्टेंट रहें, मतलब इस पर टिके रहें कि हाँ यही करना है, तो वो मोटिवेशन कैसे लाते थे?
देखिए, वो क्या था कि <clears throat> ऐसा होता है कि वैकेंसी नहीं आती है तो हाँ
या या आपके साथ तो नहीं, लेकिन कुछ लोगों के साथ ये भी होता होगा कि एग्जाम दे रहे हैं, क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको लिए भी डिमोटिवेशन थोड़ा होता होगा।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, ये हाँ, उन्हें होता है होगा और वैकेंसी भी नहीं आती होगी तो उसमें भी ये होता होगा कि भाई अब करियर है, उम्र बीत रहा है, कुछ हाँ <laughs> घर वालों का भी एक प्रेशर रहता है कि भाई अभी कब तक पढ़ाई कर रहे हैं, ये सब चीज़ें रहती हैं।
घर वाले कहते भी होंगे।
लेकिन आप अगर आपने ये तय कर लिया है कि आपको उसी फील्ड में जाना है तो आप उसी फील्ड से रिलेटेड काम ज़रूर कर सकते हैं। जैसे मैं अपना एक अगर उदाहरण दूँ तो मैं 2018 वाले परीक्षा में अपीयर नहीं हो सका था, तो मैंने उसके बाद क्या किया कि अपनी विषय की एक समझ बढ़ाने के लिए मैंने एलएलएम कर लिया। फिर वैकेंसी मेरे मेरा टारगेट हाँ जी, मैं गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूँ।
आप एलएलएम के टॉपर भी रहे हैं, गोल्ड मेडलिस्ट,
तो फिर मैंने ये रहा कि मैंने एलएलएम कर लिया, देन उसके बाद मैंने नेट और जेआरएफ की भी तैयारी की। तो आप देखेंगे कि एलएलएम करना, नेट जेआरएफ करना, वो सब उसी लॉ के ही सब्जेक्ट से ही जुड़े रहना था, तो वो कंटिन्यूटी मेरी बनी रही थी। फिर मुझे इंतज हाँ, कुछ न कुछ करते रहिए।
कुछ ना कुछ करते रहिए उसमें,
फिर मुझे इंतज़ार था कि वैकेंसी आए। हाँ, और जब ये वैकेंसी 10 दिसंबर 2022 की ये वैकेंसी आई, फिर उसके बाद से तो केवल अब बंद हो जाइए बंद कमरे में और केवल उस पर टारगेट करिए। तो इस तरीके से अगर कोई भी ये तरीका अपनाएगा तो वो सफल हो सकता है। देखिए, निरंतरता बहुत ज़रूरी होती है। हम क्या करते हैं ना, एक कहा जाता है संस्कृत का श्लोक एक अनभ्यासे विषम विद्या, कि अगर आप अभ्यास नहीं करेंगे तो वो विद्या भी एक जहर के समान हो जाती है। अगर तो आप पढ़ते रहिए, निरंतर पढ़ते, निरंतरता बनाए रखिए।
निरंतरता बनाए रखिए।
चार घंटा, पाँच घंटा, छः घंटा ही जो भी पढ़िए, लेकिन निरंतरता बनी रहनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि दस बारह घंटा, पंद्रह घंटा बड़े जोश में आए, पंद्रह बीस दिनों तक तो पढ़ाई की, फिर दो महीने हम सो गए, तो वो नहीं। निरंतरता अगर आपकी बनी रहेगी तो फिर आप जो ही वैकेंसी आएगी ना, तो आप बड़े मनोवियोग से लग जाएँगे उसमें और पूरी समर्पण के साथ आप लग जाएँगे। जी।
अच्छा, घर वाले जो है कई बार होता है कि सपोर्ट करते हैं, लेकिन कुछ लोगों के साथ ये समस्या है, घर वाले कहते हैं अरे यार कितना दिन करवा छोड़ा ब्याह शादी करा, उम्र निकलत जात बा। तो ये सब भी आपके साथ भी था कि घर वाले कि अरे यार छोड़ो ये सब शादी ब्याह कर लो आप, हाँ अब वकालत वकालत कहीं शुरू करो, शादी ब्याह कर लो, उम्र निकली जा रही है। कई लोग के साथ ये समस्याएं हैं जो लोग तैयारियों में हैं। तो पहला सवाल तो इससे जुड़ा हुआ कि परिवार का कितना सपोर्ट रहा, और दूसरा इस तरह के सवाल आते थे कि नहीं आते थे?
जी ऐसे सवाल तो स्वाभाविक से बात है कि हाँ हाँ भारतीय परिवारों में ऐसा होता है कि एक उम्र के बाद माता पिता की भी एक स्वाभाविक चिंता रहती है, उनके भी अपने एक दायित्व होते हैं, तो ऐसा कहा जाता है।
भारतीय परिवारों में।
लेकिन ये कहा, मैं अपने संदर्भ में ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि मुझे मेरे परिवार ने बड़ा साथ दिया और इन सब बातों पर भी जब कभी भी होता था तो मैं अपने पिताजी से कह देता था कि अभी मुझे स्पेस दीजिए, अभी मुझे पढ़ाई करना है, तैयारी करना है, अभी अभी मेरा एक टारगेट है उसे पूरा करने। तो वो सहयोग मेरे मेरे परिवार ने, मेरी माँ ने, मेरे पिताजी ने, मेरे भाई बहनों ने वो दिया। और आप ये जानते हैं कि किसी भी व्यक्ति की सफलता में उसके परिवार का बड़ा अहम योगदान होता है, क्योंकि यदि परिवार आपको वह अवसर न उपलब्ध कराए, वह लेजर पीरियड, फुर्सत के वो पल जिसमें आप तैयारी कर सकते हैं, वह यदि न कराए तो बड़ी मुश्किल हो जाती है। लेकिन इसमें मेरे परिवार का बड़ा ही साथ रहा है और इसका श्रेय जान लीजिए वो उन्हीं लोगों को जाता है जिसकी वजह से मैं अगर बैठ करके पढ़ाई कर सकता था उस कमरे, उस बंद अपने कमरे में, तो वो उन्हीं के लोगों के उसमें।
उन्हीं लोगों के। तो मैं ये सवाल अक्सर लोगों से पूछता हूँ जो लोग भी सफल होते हैं, आ, जब रिजल्ट आया होगा तो आपने देखा होगा, जाहिर सी बात है सबसे पहले आप ही ने देखा होगा, इंटर- इंटरनेट का ज़माना है, सारे लोग तुरंत, तो सबसे पहले किसको बताया था और क्या रिएक्शन था?
जी। <laughs> देखिए, रिजल्ट मैंने नहीं देखा था। अ, मुझे ये पता लग गया था कि तीस अगस्त को मुझे इलाहाबाद से एक मित्र ने फ़ोन करके उन्होंने बताया कि आज रिजल्ट आएगा और दो बजे से लेकर के शाम को आठ बजे के बीच में किसी भी समय। तो आप आप समझ सकते हैं कि मनोदशा कैसी रही होगी कि अब रिजल्ट आने वाला है। तरह तरह के मन में ख्याल आते हैं कि ये साक्षात्कार मैंने इस तरीके से दिया है, मेंस की परीक्षा ऐसी दी है, ऐसा हो सकता है, ऐसा नहीं हो सकता है, सब मन में ख्याल आते थे। और मैं जब रिजल्ट आया तो उस समय मैं घर पे नहीं था, मैं यहीं अपने नौसर चौराहे पर गया हुआ था, वहीं पर फुल्की टिकिया खाने के लिए, ऐसे मन बहलाने के लिए वहाँ चला गया था। तो हाँ, बेचैनी हो रही थी।
बेचैनी जो हो रही थी।
तो मेरे एक मित्र ने मुझे फ़ोन किया उस समय, वो एक बार फ़ोन किया तो मैंने कहा कि यार मैं खा पी खा लेता हूँ तो फिर उसके बाद उनका कॉल बैक कर दूंगा। फिर मैंने रख दिया। फिर दोबारा कॉल कर रहे हैं, फिर मैंने सोचा अरे भाई क्यों बार बार कॉल कर रहे हो, अभी कॉल बैक तो करूँगा। फिर मैंने फ़ोन उनका कट कर दिया। फिर तीसरी बार जब उन्होंने फ़ोन किया तो मैंने उठा लिया और जो ही मैंने फ़ोन उठाया तो उन्होंने मुझे बधाई दिया। मेरे मित्र हैं विजय पांडे उनका नाम है, तो विजय जी ने ही मेरे विजय की सूचना दी।
अच्छा।
हाँ, तो <laughs> उन्होंने बधाई देते ही तुरंत कहा कि सर्वेश भाई बधाई हो, आप जज बन गए। मैंने कहा भाई मजाक मत करिए।
<laughs> मजाक का समय नहीं है।
तो कह रहे आप जानते मैं मजाक नहीं करता हूँ। मैंने कहा आपने देखा है? अब मेरे हाथ पैर एकदम अजीब कांपने लगे, कुछ एक अजीब सी स्थिति हो गई, सहजा यकीन नहीं लग रहा था कि क्या ये सही मतलब ये खबर है। तो फिर कहा नहीं बिल्कुल। मैंने कहा ऐसा है कंफर्म करिए, आप रोल नंबर बोलिए ज़रा।
हाँ ये क्या पता SARVESH PANDEY नाम से कोई और हो। हाँ, तो उन्होंने रोल नंबर वो किया।
वो आपको याद होगा रोल नंबर।
फिर उसके बाद हाँ रोल नंबर मुझे याद था। फिर उसके बाद मैंने कहा आप तुरंत मुझे पीडीएफ भेजिए।
तब <laughs> देखें।
तो मैं तुरंत पीडीएफ उसका देखा, फिर उसमें जा कर के मैंने रोल नंबर को हाँ क्रॉस चेक किया वगैरह, और फिर मैं यहाँ पर अपने घर पर घर पे आया और यहीं पर ये जगह है, यहीं पर मेरे पिताजी थे।
सर्च किया। किसको बताया सबसे पहले?
सबसे पहले सामने वही पड़े, आते ही सबसे पहले मैंने पिताजी के पैर छुए। और आप जानते होंगे कि हमारे थोड़ी ग्रामीण परिवेश परंपरा में पिता पुत्र का जो संबंध होता है वो बड़ा बड़ा सहज एक वैसा नहीं होता है, मतलब एक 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 दूरियाँ रहती हैं।
बड़ा सहज नहीं हो पाता है मतलब हाँ। हाँ मैं समझ रहा हूँ। हाँ।
मैं पहली बार अपने जीवन में मेरे आँखों में आँसू थे और मैं पहली बार अपने जीवन में अपने पिताजी के गले लगा हूँ, पैर छूता हूँ उनका।
मर्या मर्यादा वाला हाँ।
मेरा नित्य प्रति मेरी ये आदत है कि मैं सुबह उठ करके मैं भगवान राम के इस चरित्र से बड़ा प्रेरित हूँ कि प्रातः समय उठकर रघुनाथा माता पिता गुरु नाम ही माथा, कि भगवान राम रोज प्रातः काल उठते हैं और अपने माता पिता के पैर छूते हैं। तो वो परंपरा मेरी रही। मैं लेकिन पहली बार मैं अपने पिताजी के गले लगा और मेरे आँखों में आँसू थे। फिर मैं बाहर अंदर गया, माता जी के, बहन सभी लोग थे, परिवार में प्रत्येक सदस्य के आँखों में एक खुशी के आँसू थे। और
तो उसके बाद पार्टी मांगने वालों का भी दौर शुरू हुआ होगा।
<laughs> हाँ, मित्रों की ये भी रहा है।
तो पार्टी वार्टी हो गई?
हाँ, अभी चल ही रहा है, कुछ मित्र चल रहा है।
अभी चल ही रहा।
हमारे मित्र लोग यहाँ पर आए थे काफ़ी, यहाँ पर उन्होंने यहाँ पर आतिशबाजी काफ़ी किया, काफ़ी आधे घंटे एक घंटे तक उन्होंने आतिशबाजी की, ये सारी चीज़ें चली हैं। और तो
तो अब ये बताइए, अब चूँकि बहुत लंबा समय भी हो गया है, अब जल्दी से इसको हम लोग राउंड अप करेंगे। क्या अब आप जज बन चुके हैं, अब तो होगा ना कि अब अब तक लाइफ का उद्देश्य रहा होगा कि अब जज बनना है, अब तो जज बन गए, अब क्या उद्देश्य है कि किस तरह से जो न्याय न्यायिक व्यवस्था है उसमें रहकर लोगों की कैसे ज़्यादा से ज़्यादा मदद हो, उस पर क्या विचार रखते हैं और अब का क्या लक्ष्य है आगे से?
देखिए, मेरा प्रयास ये रहेगा कि जिस कार्य के लिए मुझे ईश्वर ने नियुक्त किया है, ये सब ईश्वर का ही प्रसाद है, जिस कार्य के लिए मुझे नियुक्त किया है मैं उस कार्य को बड़े सम्यक, बड़ी ईमानदारी और बड़ी तत्परता के साथ निभा सकूँ। अ, मेरे समक्ष जो भी मामले आए, मैं मानता हूँ ये हूँ कि न्यायपालिका में आज भी आम आदमी का विश्वास बहुत है। व्यक्ति कहीं से व्यक्ति हाँ जी हाँ, वही जी हाँ, आ, कोई भी व्यक्ति कहीं से भी हार जाता है तो उसे एक आखिरी उम्मीद रहती है कि न्यायपालिका है।
कुछ भी होता है तो कहते हैं कोर्ट में मिलेंगे, हैं?
तो उस अंतिम पायदान पर खड़े उस व्यक्ति की उस उम्मीद को बरकरार रखने की पूरी कोशिश मेरी रहेगी। और मैं चाहूँगा कि ईश्वर मेरी इस प्रयास में मेरी मदद करें, उनकी कृपा बनी रहे ताकि मैं ऐसा कर सकूँ।
एक आखिरी सवाल, हमारी एक मित्र हैं वो पीसीएस की तैयारी करती हैं, उनका स्पेशल सवाल था कि जब आप उनसे मिलें तो ये ज़रूर पूछें कि लॉ के लॉ पीसीएस में जो जीके या वो रीजनिंग वाला पोर्शन है उसकी प्रिपरेशन कैसे करें या उसकी तैयारी कैसे करें?
देखिए, आपने बड़ा महत्वपूर्ण सवाल, और वो चूँकि वो एक अभ्यर्थी उसकी हैं तो वो, वो समझ रही होंगी।
जो हम लोग क्या करते हैं ना जो भी लॉ के विद्यार्थी होंगे, जो मेरे लॉ के मित्र देख रहे होंगे, वो जानते होंगे कि हम लॉ की तो पढ़ाई करते हैं, लेकिन हम हमें क्या होता है कि हम जीएस से दूर हो जाते हैं, हम सामान्य अध्ययन नहीं कर पाते, हम इतिहास भूगोल नहीं पढ़ पाते हैं।
हाँ वही उनका कहना था कि लॉ तो समझ में आ रहा है, वो नहीं समझ में आ रहा, उसको कैसे करें?
लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी से जो लोग प्रयास कर रहे हैं या जो आगे करेंगे, वो अभी से इस बात को ध्यान रखें कि वो एक घंटा दो घंटा जब भी हो ना, तो वो जीएस पे ज़रूर ध्यान दें। इस जीएस में जैसे वो किसी भी की भी किताब वो लूसेंट उठा सकते हैं, आ, वो आप घटना चक्र उठा सकते हैं, जहाँ से भी अब उनको लगे वो यूट्यूब पर देख सकते हैं, लेकिन आप वो जीएस का एक नोट्स ज़रूर बना लें।
क्या क्या पढ़ें जीएस में, कहाँ से पढ़ें?
जीएस वन लाइनर ही पढ़िए, लेकिन आप जीएस ज़रूर पढ़िए। और विशेष तौर पर आजकल जीएस में सबसे अधिक सवाल करंट अफेयर से आ रहे हैं, तो आप करंट अफेयर्स में कोई ऐसी मैगजीन उठा लीजिए, कोई मंथली जो हो उसको पढ़ते रहिए आप। फिर उसके बाद जब आपकी वैकेंसी आए तो कोई एक ईयरली कोई मैगजीन उठा लीजिए, आप उसे पढ़ाई करिए। जैसे मैंने घटना सार लिया था, घटना चक्र लिया था, एक इडियोटेरिया करके एक मैगजीन आती है, उस समय मैंने लिया था। और फिर आ, मैंने मंथली क्या दृष्टि का जो है यूट्यूब पर एक डेली जो करंट अफेयर्स आता मैं उसको फॉलो करता था, और डेली के करंट अफेयर्स को मैं क्या करता था, नोट डाउन कर ले देता था। आप अगर ऐसा करेंगे अगर रणनीति, तो पाँच छः करंट अफेयर प्रतिदिन आप नोट किए रहेंगे। इससे ये हो, होता है ना कि जब हम वैकेंसी आती है और जब हम उसको रिविजन करने बैठते हैं तो वो चीज़ें हमारी नई नहीं रहती हैं हमारे लिए, वो हम पढ़ी रहती हैं और चीज़ें याद हो।
बैठते हैं। एक बार पढ़ा हुआ है, एक बार लिखा हुआ है, एक बार पढ़ा हुआ है, और दोबारा रिवाइज, तीसरी बार रिवाइज कर लो।
एक बार लिखा हुआ है, एक बार पढ़ा हुआ है, और फिर तीसरी बार में रिवाइज हो जाता है। और इसका रोल आप जैन देखिए प्री में भी और मेंस की परीक्षा में, मेंस पर की परीक्षा जिसका नंबर ऐड होता है और जिससे सब कुछ डिसाइड होता है, उसमें भी जीएस का भी बड़ा अहम रोल है। तो जीएस पे विशेष फोकस करने की ज़रूरत है। और
क्योंकि विधि के छात्र होने रहते लॉ तो पढ़ते ही रहते हैं, लेकिन जीएस के मामले में लोग थोड़ा वीक हो जाते हैं।
बिल्कुल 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 जीएस पे विशेष ध्यान दें। एक आ, मेरे लॉ के मित्रों से ये भी मैं कहना चाहूँगा कि एक लोकल लॉ का पेपर होता है, उस पर भी वो विशेष फोकस करें। और एक होता है निबंध लेखन का पेपर, काफ़ी अच्छा स्कोरिंग होता है। यदि आपने अपनी लिखने की अच्छी हैबिट विकसित कर ली है तो आप निबंध लेखन अच्छा कर सकते हैं। और निबंध लेखन भी तभी सुधरेगा जब आप जीएस पे अच्छी पकड़ रखेंगे। जब आप सामान्य विषयों पर अच्छा ज्ञान रखेंगे तभी आप निबंध भी अच्छा लिख पाएंगे। और करंट अफेयर्स से अगर उस निबंध को यदि आप करंट अफेयर से जोड़ देंगे तो आप अच्छा स्कोर कर लेंगे।
राइट,
तो उसके लिए भी आपको जीएस पे ध्यान देने की जो विशेष ज़रूरत है।
मतलब सिर्फ लॉ लॉ तो पढ़ना ही है, लेकिन जीएस पर भी कॉन्सेंट्रेट बराबर करते रहना है, क्योंकि आपके स्कोर इधर से भी आगे बढ़ेंगे।
बिल्कुल स्ट्रेटजी यही होनी चाहिए। अगर आप रणनीति बना के पढ़ रहे हैं तो वो स्ट्रेटजी यही होनी चाहिए कि हमको सभी विषयों का एक बैलेंस बना के चलना है। जब आप सभी विषयों के बैलेंस, सारे पेपर्स में बैलेंस बना के चलेंगे, तब आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है।
आपने इतना समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आखिरी में छात्रों को क्या मैसेज देना चाहेंगे एक दो लाइन में कि कैसे वो पढ़ाई करें और कैसे सफलता को प्राप्त कर सकते हैं?
देखिए, सफलता के कोई ऐसा सूत्र तो नहीं है, लेकिन मैं दो तीन चीज़ें ज़रूर बताना चाहूँगा कि वो ध्यान दें।
जो भी हमारे मित्र किसी भी जीवन के किसी भी क्षेत्र में जो भी उनका लक्ष्य हो, तो सबसे पहले बात तो मैं ये कहना चाहूँगा कि कठिन परिश्रम का कोई विकल्प नहीं होता है। आप जितना हो सके कठिन परिश्रम करिए, जितना हो सके आप कठिन परिश्रम करिए, और कठिन परिश्रम के साथ साथ आपके पास धैर्य होना चाहिए, अनुशासन होना चाहिए। धैर्य इसलिए मैं फोकस कर रहा हूँ धैर्य शब्द का क्योंकि धैर्य जीवन में बहुत ज़रूरी होता है। आप देखे होंगे कि आ, कोई व्यक्ति यदि धैर्य उसका टूट जाता है तो उसका जितना आत्मविश्वास है सब नष्ट हो जाता है। तो धैर्य बनाए रखिए, अनुशासन रखिए, निरंतरता बनाए रखिए, अपने माता पिता की आशीर्वाद लीजिए और ईश्वर जिस शक्ति में भी आप विश्वास रखते हो, ईश्वर, राम, कृष्ण, अल्लाह, किसी को आप मानते हो, जीसस जिसको भी, उनकी शक्ति में विश्वास रखिए। ये जीवन का बहुत बड़ा सूत्र मैं बता रहा हूँ कि व्यक्ति के हाथ में केवल कर्म ही है, फल उसके हाथ में होता नहीं है। श्रीमद् भगवद गीता का एक प्रसिद्ध श्लोक है, कर्मण्येवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन। कर्म ही आपके हाथ में होता है, आप फल नहीं प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए आप कर्म करिए, अच्छे भाव से कर्म करिए, निष्काम कर्म करिए, यदि हो सके, संभव हो सके कर्म करिए, और बाकी रेस्ट जो है वो आप ईश्वर के छोड़ दीजिए, वो आपके लिए ज़रूर जो आपके प्रारब्ध में लिखा होगा और जो आपके लिए होगा वो उस मुकाम पर ज़रूर आपको पहुंचा देंगे।
जो लोग पी सी एस जी की तैयारी कर रहे हैं, कई बार वो कंफ्यूज होते हैं कि प्री, मेंस, इंटरव्यू, मतलब जो पहली बार इस बारे में मतलब लॉ के छात्र हैं और जब पहली बार तैयारी के बारे में सोचते हैं तो सोचते हैं अरे यार ये तो कई सारा एग्ज़ाम है, इतने मार्क्स का ये है, ये है, पहले ये तैयारी करें कि वो करें, बड़ा कन्फ्यूजन रहता है। तो आपने क्या स्ट्रेटजी अपनाई, कैसे इसको डिवाइड किया कि किसकी तैयारी पहले करनी है, किसकी बाद में करनी है, किसकी निरंतरता से करनी है, पूरी स्ट्रेटजी आपकी क्या रही उसको बताएँ ताकि जो भी लोग तैयारी करना चाहते हैं उनको सहूलियत हो सके।
देखिए, ये जो परीक्षा होती है, तीन स्टेप्स हैं इसके। प्री होता है, मेंस होता है, देन इंटरव्यू होता है। जो प्री का प्रिप की एग्जाम होती है वो आ, उसमें मेरिट तो बनते हैं लेकिन वो क्वालिफाइंग होते हैं। उसमें जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स होते हैं वो मेंस लिखते हैं, यानी प्री का नंबर ऐड नहीं होता है। देखिए, लेकिन प्री का नंबर ऐड नहीं होता है, लेकिन प्री बड़ा महत्वपूर्ण चरण है, पहला ही चरण है, क्योंकि वो अगर आप नहीं पास हुए तो आप मेंस ही नहीं लिख सकते हैं।
पहला ही चरण वही है।
तो आ, मैंने जो प्री की अपनी जो तैयारी की थी उसमें आ, मैं मैं वही जो मैं अभी इसके पहले भी मैंने बोला था आपसे कि मैंने जीएस पे विशेष फोकस किया था। मैं जानता हूं कि लॉ की तैयारी तो सभी लोग पढ़, पढ़ते रहते हैं। अगर आप थोड़ा सा एक अलग रणनीति बनाएंगे और आप करंट अफेयर्स और जीएस के एरिया पे ज़्यादा ध्यान देंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा फ्रूटफुल होने वाला है। तो मैंने जीएस के लिए आ, किरण पब्लिकेशंस का आता है जीएस, मैंने उससे पढ़ा था, लूसेंट का पढ़ा था, महेश वर्णवाल की एक जीएस आती है, वन लाइनर होती है, उसको मैंने लेकर पढ़ाई की थी। तो मैंने जीएस अच्छे से तैयार किया था जितना हो सकता था। करंट अफेयर्स मैंने पिछले एक वर्षों के करंट अफेयर्स काफ़ी अच्छे तरीके से देखे थे, मैगजीन्स में भी देखा था और साथ ही साथ जो मैराथन क्लासेस होते हैं यूट्यूब्स पे जो होते हैं, एक इमरान सर हैं, मैंने भी स्पेशली उनकी क्लास विशेष किया था। तो इस इस तरीके से मैंने अपनी प्री की मेरी स्ट्रेटजी थी। जब मेरा प्री के बाद में जो मेंस की परीक्षा होती है वो एक बहुत महत्वपूर्ण चरण है। वो एक हज़ार असली लड़ाई वही है, एक हज़ार नंबर का वो होता है उसमें।
असली लड़ाई वही है।
और उसकी जो रणनीति है वो आ, मैंने ये इस तरीके से बनाई थी कि मैंने क्या किया था कि पिछले 10-15 सालों के जितने भी क्वेश्चन आए हुए थे सारे प्रश्नों के उत्तर मैंने आ, मैंने क्या किया था कि एक ए फोर साइज़ का पेपर उठाया और जो भी जैसे मान लीजिए हिंदू लॉ है तो हिंदू लॉ के सारे प्रश्न पिछले दस सालों के जितने प्रश्न पूछे मैंने उसको नोट डाउन कर लिया था। मुस्लिम लॉ है नोट डाउन कर लिया था। कॉन्स्टिट्यूशन है उसके पेपर मैंने नोट डाउन कर लिए थे। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है उसके पेपर उसके क्वेश्चन पेपर्स मैंने लिख डाले थे। और फिर उसके बाद सारे प्रश्नों के उत्तर किताबों से इंटरनेट से गूगल से जहाँ से हो सकता था मैंने सारे प्रश्नों के उत्तर वो किए अपना। तो अगर आप 10-15 सालों के पेपर आप कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि मेंस में शायद विशेष दिक्कत नहीं होने पाती, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप ये पाएँगे कि बहुत सारे प्रश्न ओवरलैप कर रहे होंगे, ओवरलैप। तो आपको ये एक आइडिया लग जाएगा कि प्रश्न कैसे पूछे जा रहे हैं, उनके उत्तर क्या होना चाहिए। और मैंने उसके बाद आंसर राइटिंग अपना किया, खुद ही लिखता था, खुद ही लिखता था, खुद ही पूरे दिन भर मैंने लिखने का काम करता था और रात को उसका रिवीजन करने का, मेरा यही मेरी दिन भर लिखता था। और चूँकि चूँकि मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि लिखने की हैबिट विकसित करनी बहुत ज़रूरी है।
रात उसको रिवाइज करता था।
जो तीन घंटे का पेपर होता है ना, इतने प्रश्न रहते हैं, आपको बताऊँ वली जी कि समय ही नहीं रहता है, आपको नॉलेज रहेगा, लेकिन अगर आपने अच्छी लिखने की स्पीड विकसित नहीं की है तो आप आप आपका प्रश्न छूटना तय है।
केवल पढ़ी है और लिखना नहीं सीखा है।
और प्रश्न अगर छूट जाना तो उससे बड़ा नुकसान कोई नहीं हो सकता। प्रश्न नहीं छूटने चाहिए, आप लिख करके आइए। अगर यदि आप कोई प्रश्न छूट छोड़ रहे हैं तो आप बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हैं। आपने कुछ लिखा ही नहीं है तो नंबर क्या मिलेगा? कुछ लिख के आएँगे यदि तो नंबर पाने की तो संभावना रहेंगी, कुछ लिखेंगे तो नहीं तो अंक कहाँ से पाएँगे? तो इस तरीके से आप मेंस की इस तरीके तैयारी कर सकते हैं। मेंस में भी जीएस पर विशेष फोकस करिएगा, निबंध जो है लेखन पे भी विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। इन सब चीज़ों पे मैंने ध्यान दिया था। लोकल लॉ पे मैंने विशेष ध्यान दिया था ताकि वो एक अच्छा स्कोरिंग पेपर होता है। और बस यही कहना चाहूँगा जी, इंटरव्यू के लिए बस यही कहना चाहूँगा कि अगर आपने मेंस में अच्छा कर लिया है तो इंटरव्यू बहुत मायने नहीं रखता है, लेकिन यदि आपका मेंस ठीक नहीं हुआ है, कम, तो इंटरव्यू मायने भी रखता है।
इंटरव्यू के लिए? कमज़ोर हाँ।
लेकिन नज़दीकी मामला हो जाता है क्योंकि इंटरव्यू सौ अंकों का ही होता है ना उसमें, और इसलिए मैं ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि आप इंटरव्यू की तैयारी के लिए आप जब मेंस निकल जाता है तो बहुत सारे कोचिंग सेंटर मॉक इंटरव्यूज भी करवाते हैं।
नज़दीकी मामला है अगर ये मामला है तो।
मॉक इंटरव्यूज भी अगर कोई चाहे तो कर सकता है, लेकिन ये उसमें बेसिक से ही सवाल पूछे जाते हैं। मुझे लगता है कि इंटरव्यू जो होता है वो एक व्यक्तित्व परीक्षण होता है। मेरा साक्षात्कार बीस मिनट तक चला था उसमें।
क्या आप कोई सवाल बताएँगे जो मज़ेदार रहा हो?
मज़ेदार सवाल जैसे क्या है, जो लॉ के हमारे दोस्त देख रहे होंगे वो जान रहे होंगे कि मुझसे तो 50 परसेंट क्वेश्चन जूरिस्प्रूडेंस से पूछ लिए गए थे, विधि शास्त्र से। वो विधि शास्त्र जो होता है वो लॉ का एक फिलोसफी होती है, लॉ का दर्शन होता है, उसी से उन्होंने 50 परसेंट क्वेश्चन उसी से पूछ लिए। फिर उन्होंने मुझे कॉन्स्टिट्यूशन से सवाल पूछे, सीआरपीसी से पूछे, एविडेंस से पूछा, पीसीपीएनडीटी एक्ट से उन्होंने मुझे सवाल पूछे और मेरा इंटरव्यू काफ़ी अच्छा रहा था मुझे मतलब मैं सेटिस्फाइड था अपने इंटरव्यू से।
अच्छा एक आखिरी सवाल। हम लोग हिंदी क्षेत्र से आते हैं, हिंदी भाषी क्षेत्र से आते हैं और ग्रामीण क्षेत्रों के रहने वाले अभी भी मैक्सिमम छात्र हिंदी भाषी हिंदी बोर्ड, यूपी बोर्ड से पढ़ाई करते हैं, यूपी बोर्ड के हिंदी विंग से। ये कहा जाता है कि इनकी सफलता की दर पीसीएस में बहुत कम है, इनका बहुत कम जो है परसेंटेज है रिजल्ट में। इसकी क्या वजह है और उसको कैसे टैकल किया जाए?
देखिए लैंग्वेज मैं मानता हूँ कि विशेष बैरियर नहीं है, लैंग्वेज बैरियर होना भी नहीं चाहिए। भाषा एक अभिव्यक्ति का माध्यम है, केवल ज्ञान का परिचायक नहीं होता है भाषा। तो अगर ऐसा ऐसा कुछ नहीं है, यदि आपने अपने विषय पे एक अच्छी पकड़ बनाई हुई है और अगर आप अच्छे तरीके से आंसर राइटिंग कर रहे हैं, आपका अगर प्रेजेंटेशन का तरीका बढ़िया है और आपने कंटेंट लिखा है, तो मुझे लगता है कि भाषा बहुत बड़ा ऐसा कोई रोल प्ले करने नहीं जा रहा है। और हिंदी माध्यम से भी सफलताएँ, यद्यपि मुझे मेरे पास ऐसा कोई आधिकारिक डेटा नहीं है कि आप जैसा मुझे बता रहे हैं कि हिंदी माध्यम में से
हाँ नहीं, क्योंकि हम लोग जब उसको रिजल्ट को एनालिसिस कर रहे थे तो उसमें बहुत कम संख्या थी उन छात्रों की जो हिंदी मीडियम से आते हैं।
हम्म। हम्म।
कई लोग कहते भी हैं कि अरे यार हिंदी मीडियम से हम हैं, हम क्या तैयारी, मतलब मेरे जानने वाले कुछ कुछ लोग ऐसे हैं जो उनको लगता है कि हिंदी मीडियम से हैं इसलिए वो बहुत अच्छा नहीं कर सकते हैं, इसलिए वो तैयारी नहीं करते हैं। तो उनको कैसे मोटिवेट करेंगे कि हिंदी मीडियम के छात्र कैसे उसको स्ट्रेटजी को क्या अपनाएं, कैसे आगे बढ़ें उसमें?
देखिए ऐसा मैं उन लोगों के लिए ये बताना चाहता हूँ कि आप हिंदी भाषा को लेकर के ना घबराएं और अब आवश्यकता भी नहीं है कि आप अपनी भाषा का मूड चेंज करें। जिस भाषा में आप आंसर राइटिंग करते हैं उस भाषा में ही करिए, हिंदी भाषा में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, हिंदी भाषा में ये ज़रूर मैं कहना चाहूँगा कि ज़्यादा अफर्ट करने की आवश्यकता है। वो मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि हिंदी भाषा और अंग्रेजी भाषा में आप देखिए कि एक मिनट में अंग्रेजी का कोई बच्चा यदि वो आंसर राइटिंग कर रहा है तो जितने शब्द वो लिख देगा, हिंदी वाला संभवतः नहीं उतना लिख पाता। क्योंकि हमारे पास, हमें अगर क लिखना है तो आप जानते हैं कि आप इस तरीके से एक वो करेंगे, मात्रा लगाएंगे, ऊपर पाई देना रहता है, तो टेक्निकली हमारी स्पीड थोड़ी कम हो सकने की संभावना रहती है।
मात्रा है,
इसलिए थोड़ा दुगना मेहनत करने की आवश्यकता है। ज़्यादा ध्यान दीजिए, ज़्यादा हैंड आप लिखने की प्रैक्टिस विकसित करिए, और अगर आप ऐसा करते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि हिंदी कोई विशेष बैरियर है। आप हिंदी माध्यम से भी सफलता
मतलब मैदान में उतरिए, ऐसे बहुत डरने की ज़रूरत नहीं है।
विशेष कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। एकदम आप कहते हैं ना कि एकदम उत्साह से लबरेज रहिए, नर हो न निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ धाम करो, यह जन्म हुआ किस अर्थ हो, समझो इसमें यह व्यर्थ न हो, और अखिलेश्वर हैं अवलंबन को, नर हो न निराश करो मन को। निराश होने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी माध्यम रहे, आप लगन से यदि परिश्रम कर रहे हैं तो आप सफल जरूर हो जाएंगे।
चलिए, आपने इतना समय दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।